शादी का मौसम है, ऐसे में लोग अपने अपने तरीके से शादी की तैयारी कर रहे हैं। कोई घोड़ी पे चढ़ के बारात ले जा रहा है तो कोई गाड़ी में बैठकर अपनी दुल्हनिया ला रहा है। इसी बीच अपने ऊंचे जाति की घमंड में चूर कुछ लोग अपनी सारी मर्यादा भूल चुके हैं। वो ये भूल चुके हैं कि शादी करने का और कैसे शादी करनी है, कैसे अपनी दुल्हनिया लानी है, ये हक सभी को होता है। फर्क नहीं पड़ता वो इंसान किस जात का है, क्योंकि अब कोई अपनी जात देखकर तो शादी की तैयारी करता नहीं है। लेकिन ये बात कुछ जातिवाद लोग भूल चुके हैं। हो सकता है उन्होंने अपनी शादी में ये सोचकर शादी की तैयारी की होगी या फिर किसी किताब में ये पढ़ लिया होगा कि भाई साहब तुम इस जात के हो, तुम ऐसी शादी करोगे, तुम किस तरीके से शादी करोगे, ये सब उस किताब में लिखा होगा जो उन्होंने पढ़ा होगा। तुम पगड़ी बांधोगे या फिर तुम घोड़ी पे चढ़ोगे, ये सब उन्होंने कहीं पढ़ा होगा और इसी अनुसार से वो अपनी शादी की तैयारी करते हैं। क्या ऐसा आपने कभी सोचा है? अगर नहीं सोचा तो सोचना भी मत। खैर, एक अजीबोगरीब शर्मनाक खबर गुजरात से सामने आ रही है, जहां एक दूल्हे को घोड़ी से उतार दिया जाता है क्योंकि वो दलित है और उसे कोई हक नहीं कि वो घोड़ी पे चढ़कर अपनी बारात ले जाए। और इतना ही नहीं बल्कि बारातियों के सिर के ऊपर से पगड़ी भी उतार ली जाती है और लोग वहां अपनी जाति पे घमंड करते हुए लोगों से लड़ते हुए नजर आए। लोगों को ये फिक्र नहीं थी कि कहीं किसी की बेटी का परिवार इस बारात का इंतजार कर रहा है। उन्हें ये फिक्र नहीं थी कि वो दूल्हा अपने शादी के लिए कितने सालों से सपने सजोता होगा जिसे वो पूरा करने जा रहा था। लेकिन लोगों को यहाँ पे घोड़ी पे बैठे दूल्हे और लोगों के सिर पे पगड़ी की चिंता हो रही थी। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ।
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, अब भारत में कहीं भी ट्रेन में बैठे बैठे आप अपने मन पसंदीदा रेस्टोरेंट से खाना ऑर्डर कर सकते हैं और अपनी यात्रा को जायकेदार बना सकते हैं। यात्रा में खाना ऑर्डर करने के लिए अभी डाउनलोड करें rail restro app play store या एप्पल स्टोर पर।
ये पूरा शर्मनाक मामला गुजरात के बनासकांठा जिले के मोटा गांव से सामने आया है, जहां एक दूल्हे को घोड़ी पर बैठने से रोक दिया गया और वजह थी कि वो दलित था। और उसके बाद पूरे बारातियों पर भी पथराव किए जाते हैं। इतना ही नहीं बल्कि लोगों को ये भी परेशानी थी कि आखिर कैसे ये दूल्हा घोड़ी पे बैठ सकता है और कैसे इनके परिवार वाले पगड़ी बांध सकते हैं। इस पूरे घटना के बाद पुलिस को इसकी जानकारी होती है और फिर गांव के सरपंच के साथ साथ इस शर्मनाक घटना में शामिल 28 लोगों के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज किया गया है। प्रशासन के मुताबिक इस पथराव की घटना में बारात में जा रहा एक व्यक्ति घायल भी हो गया। ये पूरी घटना को सोमवार को गुजरात के एक जिले के पालनपुर तालुक के तहत आने वाले मोटा गांव में अंजाम दिया गया है। जी हाँ, बता दें कि जब गांव से बारात गुजर रही थी तो कुछ अनजान लोगों ने दो से तीन पत्थर फेंके।
जिनमें दूल्हे का एक रिश्तेदार घायल भी हो गया, जिसको लेकर शिकायत भी दर्ज की गई है और मामले की जांच एससी एसटी शाखा के पुलिस उपाधीक्षक को सौंप दी गई है। इस पूरे मामले की जांच करने के बाद ही किसी की गिरफ्तारी होगी। अभी तक किसी को अपने गिरफ्त में पुलिस ने नहीं लिया है। गांव के सरपंच भारत सिंह राजपूत और मोटा गांव के कुछ अन्य प्रतिष्ठित लोगों को जब पता चला कि अतुल सेखालिया यानी कि जो दूल्हा था वो शादी में घोड़ी पे बैठने वाला है, तो उन्होंने दूल्हे के पिता को बुलाया और उनसे ऐसा करने पर अंजाम भुगतने की धमकी देने लगे। यानी कि वो नहीं चाहते थे कि दलित परिवार का बेटा अपनी शादी में घोड़ी पे बैठकर अपनी बारात निकाले। और जब क्या सेखालिया परिवार नहीं माना तो सरपंच के द्वारा रविवार को ग्रामीणों की एक बैठक बुलाई गई और दूल्हे के मुताबिक उस बैठक में राजपूत और 27 और लोगों ने सार्वजनिक रूप से दूल्हे के परिवार को कहा कि अनुसूचित समुदाय यानी कि छोटे जात के लोग शादी में घोड़ी पर नहीं बैठ सकते, क्योंकि सदियों से यही परंपरा रही है कि छोटे जात वाले लोग घोड़ी पर बैठ के अपने बारात नहीं निकालते और यही वजह है कि वो नहीं चाहते थे कि ये दूल्हा भी अपनी बारात घोड़ी पे बैठकर निकाले। और इसी बैठक के बाद सेखालिया परिवार ने पुलिस से सुरक्षा भी मांगी थी, लेकिन जब बारात सोमवार को दूध की दुकान पर यानी कि गांव में एक दूध की दुकान है वहां पहुंचती है तो कुछ आरोपियों ने शादी में शामिल बारातियों से पगड़ी पहनने को लेकर आपत्ति जताई और कुछ आरोपियों ने तो जातिवादी टिप्पणी भी की और कुछ अनजान लोगों ने पथराव शुरू कर दिया। पुलिसकर्मियों की मदद से भले ही बारात फौरन दुल्हन के गांव के लिए रवाना हो जाती है और शादी होने के बाद शाम को लौट भी आती है, लेकिन इस शर्मनाक घटना से शादी का माहौल बिगड़ गया और साथ ही ऐसी नीच सोच रखने वाले लोगों का काला चेहरा भी सामने आया कि आखिर इस जमाने में भी कैसे लोग इतने आगे बढ़ने के बाद भी ऐसी नीच और ऊंच जाति में भेदभाव कर सकते हैं, कैसे इस घोड़ी पे चढ़े दूल्हे को नीचे उतार सकते हैं और बारातियों पे पथराव कर सकते हैं। खैर फिलहाल के लिए इतना ही। आगे नई अपडेट्स के साथ फिर हम आपके सामने हाजिर होंगे। हमें दीजिए इजाजत और देखते रहे जनता जंक्शन। धन्यवाद।